नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार और आज हम आज हम बात करेंगे अदाणी ग्रुप को लेकर। अदाणी ग्रुप ने निवेशकों का भरोसा फिर से जीतने के लिए नई बॉन्ड बिक्री से पहले विदेशों में रोड शो का ऐलान किया है और कई कई जगह ये रोड शो भी शुरू हो गए हैं। हिंडनबर्ग संकट के बाद अंतर्राष्ट्रीय बॉन्ड मार्केट में ग्रुप ने वापसी के संकेत देते हुए कहा कि अदाणी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने करीब 18 साल की डोर टू डोर अवधि के साथ साथ डॉलर मूल्य वाले करीब बॉन्ड से 409 मिलियन डॉलर जुटाने की योजना बनाई है। इस बिक्री से प्राप्त इनकम का इस्तेमाल 500 मिलियन को जो रकम का इस्तेमाल होगा उसका रिफाइनेंसिंग और 6.25 परसेंट सीनियर सिक्योरिटी नोट्स के जरिए किया जाएगा। ये 10 जून 2019 को बेचे गए थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस शो का उद्देश्य ग्रुप की डेट मैनेजमेंट रणनीतियाँ, लिक्विडिटी पोजिशनिंग और रीपेमेंट कार्यक्रम की तस्वीर साफ करके निवेशकों की चिंताओं को दूर करना है। ग्रुप के पास 2024 में करीब 1.9 बिलियन डॉलर की विदेशी करेंसी बॉन्ड ड्यू थे। इसने अपनी बकाया मैच्योरिटी से के एक बड़े हिस्से का सेटलमेंट ऑलरेडी कर दिया है। ग्रुप ने रेगुलेटरी फाइलिंग में ये जानकारी देते हुए कहा कि वो निवेशकों का भरोसा फिर से चाहती है और यही वजह है कि 2019 में बेचे गए बॉन्ड को अगले साल सितंबर में मैच्योर होने वाले अदाणी ग्रीन की होल्डिंग कंपनी के करीब 750 मिलियन डॉलर के जो बॉन्ड्स हैं उनका भुगतान करने के लिए कैश और कैश इक्विवेलेंट का एक बड़ा लिक्विड लिक्विड पूल बनाने की दिशा में काम किया जा रहा है। ग्रुप ने जुलाई तक अदानी पोर्ट और स्पेशल इकोनॉमिक जोन के करीब 650 मिलियन डॉलर की बॉन्ड किस्त का कैश पेमेंट करने का भी वादा किया है, जिससे वह करीब इस साल 325 मिलियन डॉलर का भुगतान पहले ही कर चुका है। अदानी के टॉप बॉन्ड होल्डर्स में ब्लैक रॉक, PIMCO, फिडेलिटी और मेटलाइफ शामिल हैं। आगे के प्लान के बारे में ग्रुप का कहना यह है कि वो अलग अलग बिजनेस पर करीब 2.5 लाख करोड़ रुपीस खर्च करेगा। यह दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीन एनर्जी पार्क भी बनाएगा, जो गुजरात के कच्छ जिले में कच्छ जिले में जो रेगिस्तान है उसमें करीब 725 वर्ग किलोमीटर एरिया को कवर करेगा और यह सौर ऊर्जा से करीब 30 गीगावाट बिजली का उत्पादन करेगा और सौर और पवन के लिए एक integrated renewable energy manufacturing ecosystem भी स्थापित करेगा। अदाणी ग्रुप ने आगे जानकारी देते हुए कहा कि तेलंगाना में ग्रुप अगले कुछ सालों में करीब 12,400 करोड़ रुपए का निवेश करेगा, जिसमें 1350 मेगावाट के दो पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट भी शामिल हैं और इसमें करीब 100 मेगावाट की कुल क्षमता वाला एक डेटा सेंटर भी स्थापित किया जाएगा, जिसमें करीब 5000 करोड़ का निवेश किया जाएगा। ग्रुप ने कहा कि वे अपने पोर्ट्स, बिजली और सीमेंट ऑपरेशंस को बिजली की आपूर्ति करने के लिए अगले दशक में करीब ग्रीन ग्रीन एनर्जी में करीब 100 अरब डॉलर का निवेश करेगा, क्योंकि इसका लक्ष्य है 2050 2050 तक नेट कार्बन नेट जीरो कार्बन बनाने का उद्देश्य है। तो अदाणी ग्रुप ने बेसिकली जो एक अब शुरू की है दोबारा फंड जुटाने की मुहिम, इसमें adani green, adani एसईजेड और अडानी पोर्ट की योजनाओं को भी शामिल किया है। तो ये था अदाणी ग्रुप पर बिजनेस टुडे बाज़ार पर अपडेट। बाकी खबरों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। नमस्कार।